पूजा का समापन ही नहीं होता है और कपूर जो है एक आयुर्वेदिक आउसधी का काम करता है कपूर जलाने से आज पास मवजूद बैक्टीरिया और वाइरस जो है ये तुरंत नश्ठ हो जाते है कपूर जलाने से तनाव और अनिद्रा की समस्या में भी आराम मिलता है देवी देवताओं के सामने हर रोज कपूर जलाने से महापूरे मिलता है कपूर जलाने से राहु केतु का दोस दूर होता है पितर दोस से अगर परिसान है तो सुबह साम और रात को अपने घर में घी में कपूर भीगो करके अगर जलाएं तो निश्चित रूप से पितर दोस से भी मुक्ति मिलती है अपने बाथरूम में कपूर की दो टिकिया रखें उसे जलाएं नहीं घर में नकारात्मक उर्जा का अगर वास्त दोस है तो घर में हर रोज पानी में कपूर मिलाकर अगर पोंचा लगाया जाए तो नकारात्मक उर्जा से पीछा छूटता है कपूर से किसी व्यक्ति को लगी नजर भी आप उतार सकते हैं तो कपूर के बहुत चमतकारी उपाय हैं जो आपके जीवन को बदल सकते हैं जिन घरों में राम दर्बार की आरती कपूर से होती है और नित्य होती है सुवा साम होती है उस घर में कभी भाईयों भाईयों में दिवरानी जिठानी में सास बहु में तनाव नहीं होता है झाल झाल